Hello everyone, I am Varsha from Raipur and I want to share something about my weight loss journey जो नीशा मैम के साथ चल रही है, continue चल रही है और आगे भी चलेगी मुझे 3 मन्त कंप्लीट हो चुके हैं और इस 3 मन्त में मैंने 20 kg weight loss किया है मैम को मैं TikTok से follow कर रही हूँ and TikTok पे मैंने मैम के exercises देखके क først time की मुझे करना चाहिए तब मैंने exerciseस से 1kg weight loss कर लिया मैंने exercise से 1kg weight loss कर लिया ता उसके बाद मुझे अलगा कि मछे मैं से plan देन बहुते चाहिए, इन मैंने मैं से contact किया फिर मैंने planning लिया उसके बाद मैं प्लान लेने के बाद में और ही अच्छे मुझे रिजर्ट मिलने लगे विकोज अगर मैं exercise से इतना weight reduce कर सकती हूं तो diet और exercise दोनों से मैं कितना weight reduce कर सकती हूं तो मैंने इस 3 month में 20 kg weight reduce किया है जो कि बहुत ही जादा है मेरे लिए मुझे कभी लगा नीठा कि मैं इतना कर पाऊंगी मुझे मेरी family मेरे ममी पापा मेरे हभी सब इतने खुस है मेरे husband तो हमेशा ही मुझे support करते थे कि तुम कुछ भी कर सकती हो तुम करो तुम करोगी तुम जरूर कर लोगी मेरे लिए तो नीठा मैम एकदम God की तरह है वो मेरी life में आई मेरी life एकदम change होगी मुझे में इतने changes आए कि मैं क्या बताऊं बहुत ज़्यादा confidence भी बड़ा है self confidence भड़ा है motivation मीला है मोटिवेट हुई हूँ healthy life style होगी यह बहुत ही अच्छा लगा है एकदम बहुत ही अच्छा है नीठा मैम thank you so much मेरी life में आने के लिए एंड इतना मोटिवेट करने के लिए thank you so much यह सब कुछ निशा मैम की वज़े से ही हो पाया है और ऐसा नहीं है कि मैम ने diet plan दे दिया और उनका काम खतम हो गया दूसरे dietation की तरह नहीं है मैम वो हमेशा meals कहती है कि meals भेजो आप meals check करती है अगर कुछ गलती होती है तो वो तुरन बताती है मतलब इतना कोन करता है यार दूसरे डाइट इशियन तो बस डाइट प्लान दे देते हैं उनका काम खतम हो जाता है उसके बाद हो गया रेकिन मैं मैं ऐसी नहीं है उनसे कुछ भी प्रॉब्लम शेयर करो वो हर चीट का सोलिशन बताती है पर्सनल प्रॉब्लम हो जाए कोई भी प्रॉबलम हो मेरी में खlet करने के लिए Thank you so much ma'am मेरे life में आने के लिए इतना motivation देने के लिए इतना motivate करने के लिए Love you so much and thank you so much ma'am